Welcome back. Wordology 62. I write at a leisurely pace. Leisurely का मतलब होता है फुर्सत के वक्त में, और लीजरली यहाँ एडवर्ब बना, एडजेक्टिव बन गया, और यहाँ लीजरली का मतलब हो गया आराम आराम से, धीरे धीरे, एकदम ऐसे काम कर रहे हैं जैसे कि आप फुर्सत में हो। और पेस मीन्स गति, तो I write at a leisurely pace, मैं आराम आराम से लिखता हूँ। That is अर्थात I write in a relaxed way, मैं एकदम रिलैक्स होकर लिखता हूँ। And without hurry as if I were doing it in my leisure, और बिना किसी जल्दीबाजी के, ऐसे जैसे कि मैं कोई काम फुर्सत के वक्त में कर रहा हूँ। एज if जैसे, ऐसे कि। I hope my teacher would be lenient with me for my slow progress. Uh, मैं आशा करता हूँ कि मेरे शिक्षक मेरे इस धीमी प्रगति के प्रति मृदुल भाव अपनाएंगे। लिनियंट मतलब क्या होता है कि ज़्यादा कठोर नहीं बनना, मृदुल भाव अपनाना मतलब प्यार भरी बातें बोलना। तो कहते हैं I hope my teacher would be lenient with me for my slow progress. मुझे उम्मीद है कि मेरे इस धीमी प्रगति के ऊपर मेरे शिक्षक प्यार से ही पेश आएंगे। When someone in authority, for example teacher, जज और पुलिसमैन, अगर कोई व्यक्ति जो अधिकार में है, एग्जाम्पल के तौर पे शिक्षक, जज या पुलिसमैन, is lenient, अगर उनको हम लेनियंट कहते हैं, he is not as strict और सीवियर एज एक्सपेक्टेड। मतलब ये हुआ कि वे उतने सख्त नहीं है, उतने तीक्ष्ण व्यवहार नहीं करते हैं। स्ट्रिक्ट मतलब सख्त, सीवियर मतलब तीक्ष्ण, उतने सख्त एवं तीक्ष्ण व्यवहार नहीं करते हैं जैसे उनसे उम्मीद की जाती है। If she punishes me it would be a lethal blow to my writing skill. अगर वो मुझे सजा देती है तो ये मेरे लिखने की जो कला है उस पे जानलेवा होगा। लिथल मीन्स क्या होता है? घातक, जानलेवा। अब ब्लो मीन्स प्रहार, तो यह मेरे लिखने की कला पर जानलेवा प्रहार होगा। That which is lethal is a capable of causing a lot of damage. जो भी चीज़ लेथल होती है वो आ, इतना तीव्र होता है कि उसमें नुकसान करने की क्षमता होती है। A lethal substance can kill people और एनिमल। अगर कोई पदार्थ लेथल है तो वो जानवर या आदमी को मार सकता है, तो इसलिए इसका मतलब होता है घातक या जानलेवा।
Many of us feel lethargic after heavy lunch. हम में से बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा लंच कर लेने के बाद आलस महसूस करते हैं। लेथार्जिक मीन्स आलस महसूस करना। That is अर्थात we feel sleepy, unnaturally tired और टू इनएक्टिव। लेथार्जिक का मतलब होता है कि हम सोने का जैसा फील करते हैं, सोने का मन करता है, अस्वाभाविक रूप से थका हुआ महसूस करते हैं और बहुत ही ज़्यादा निष्क्रियता आ जाती है। We do not have much energy और इंथुजियाज्म, हमारे पास बहुत ज़्यादा ऊर्जा या उत्साह नहीं रह जाता है। These days we cannot afford being lethargic in the afternoon. इन दिनों हम आलसी होने का नुकसान वहन नहीं कर सकते हैं, खास करके दोपहर में। The day time has to be utilised because evenings are spoiled by power cuts. दिन के समय का प्रयोग में लाया जाना चाहिए, यूटिलाइज करना मतलब सदुपयोग किया जाना चाहिए, क्योंकि evenings are spoiled by power cuts. शाम बर्बाद कर दिए जाते हैं पावर कट्स के द्वारा। पावर कट्स क्या होता है? बिजलियों का चला जाना। और स्पॉइल्ड, स्पॉइल का भी टू है, we three है, जिसका मतलब होता है बर्बाद करना। There has been no let up in power failures in spite of an additional power generation of 200 megawatt. कहते हैं कि अतिरिक्त 200 मेगावाट की बिजली उत्पादन होने के बावजूद भी जो पावर फेलियर की जो प्रक्रिया लगी हुई है उसमें कोई कमी नहीं आई है। नो लेटअप मीन्स किसी चीज़ की तीव्रता में कमी आना, तो ये पावर फेलियर की जो इलेक्ट्रिसिटी की फेलियर, फेलियर की जो तीव्रता है उसमें कोई कमी नहीं आई है। If there is no let up in something unpleasant there is no reduction in its intensity. अगर कोई भी चीज़ में अप्रिय चीज़ खास करके में लेटअप नहीं आती है, इसका मतलब है कि उसकी तीव्रता में कोई कमी नहीं होती है। हाउएवर किंतु the city administration has assured to do its level best to ameliorate the situation. हालांकि जो सिटी के जो प्रशासक है, प्रशासन है, उन्होंने मुझे विश्वास दिलाया है कि वो अपनी पूरी कोशिश करेंगे स्थिति को बेहतर बनाने के लिए। That is अर्थात it will try as hard as it can, अर्थात यह कोशिश करेगा जितना संभव हो सकता है उतना। Though it is a difficult job, हालांकि यह एक मुश्किल काम है। We can hope for some improvement because the mayor is level headed. हम लोग आशा कर सकते हैं कुछ बेहतर सुधार की, क्योंकि मे-, जो मेयर है, मेयर एक इलाका का मेयर होता है, हेड होता है, वो लेवल हेडेड है। लेवल हेडेड का मतलब होता है शांत मिजाज का है, शांत स्वभाव का है। That is अर्थात he is calm and sensible in making judgments even in difficult situations. Even in difficult situations अर्थात वो शांत है, समझदार है, हाँ, यहाँ तक कि जो मुश्किल स्थिति में भी न्याय करने में। इन the Bible, Bible में Leviathan Leviathan is a sea animal of very great size. Bible में लेवाइदन एक बहुत ही विशाल समुद्री जानवर को कहा गया है। तो समुद्री जानवर लेवाइदन जो है वो बहुत विशाल है। तो इससे फिगरेटिव मीनिंग निकला, figuratively a leviathan is something which is extremely large. तो लेवाइदन कोई भी चीज़ ऐसी चीज़ को कह सकते हैं जो बहुत विशाल हो एंड डिफ़िकल्ट टू कंट्रोल और जिसको नियंत्रित करना मुश्किल हो, and which you find rather frightening, जिसको आप को डरावनी लग सकती है, जिसको इतनी विशाल है कि आपको उससे डर लगे। You cannot treat the population Leviathan with levity. कहते हैं ये विशाल जो जनसंख्या है इसको आप तुच्छता से, लेविटी मतलब होता है तुच्छता, जिसमें गंभीरता की कमी हो, तो अगंभीरता से आप इसको नहीं ले सकते हैं। Levity is behaviour that shows tendency to treat serious matters in a non serious way. Levity एक ऐसी व्यवहार होती है जिसमें किसी गंभीर मुद्रा पे, गंभीर चीज़ों पे हम अगंभीर होकर के बिहेव करते हैं। Sex education is necessary to check the population explosion. जनसंख्या की जो विस्फोट है, जनसंख्या विस्फोट है, इसको रोकने के लिए सेक्स एजुकेशन आवश्यक है। It will also put an end to much of lewd behaviour. इसकी वजह से जो ल्यूड बिहेवियर होती है, जो खराब व्यवहार होता है, जो अश्लील व्यवहार होता है, ये भी खत्म हो जाएगा, इसमें भी कमी आएगी। One's lewd behaviour implies that one is interested in sex in a crude and unpleasant way. Lewd behaviour का मतलब होता है कि कोई व्यक्ति अगर ल्यूड बिहेवियर करता है तो वह दर्शाता है कि वह किसी के साथ सेक्स करने और ख़ास करके बड़ी क्रूरतापूर्वक और अप्रिय तरीके से सेक्स करने के लिए रुचि दिखा रहा है। In an un sorry in an increasingly interactive world, liaison officer have an important role to play. कहता in an sorry in an increasingly interactive world, ऐसी दुनिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा एक दूसरे से लोग संवाद करते हैं, लियाजन ऑफिसर, लियाजन ऑफिसर वो होता है जो एक दूसरे से संपर्क करवाने वाले होते हैं, मेल मिलाप करवाने वाले होते हैं। जैसे मान लीजिए कोई बड़े ऑफिसर है और एक गांव के व्यक्ति जाता है तो उनको किससे मिलना है, क्या करना है, नहीं करना है किसी ऑफिस में जाकर, तो उसके लिए लियाजन ऑफिसर बनाया गया है जो लोगों को किस विभाग से संबंधित है उनको समझाता है ताकि उनको आसानी से काम करवाया जा सके। और लियाजन ऑफिसर्स बड़े बड़े लेवल पे होते हैं, जैसे एक देश से दूसरे देश में जाते हैं, वहाँ क्या है कैसे है, उसके लिए भी लियाजन ऑफिसर होता है। तो liaison officers have an important role to play. Liaison officers एक बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं।
Liaison is a working association or connection between two sides so that each side is well informed about what the other is doing. Liaison is a working association. Liaison एक ऐसे काम करने वाले लोगों का साथ तालमेल है जो दो पक्षों को जोड़ता है ताकि दोनों पक्ष को चीज़ों के बारे में अच्छी तरह से सूचना दी जा सके जो एक दू, जो दूसरे व्यक्ति एक दूसरे के प्रति काम कर रहे हैं। Liaison also refers to a sexual relationship between a man and woman not married to each other. Liaison का मतलब संबंध होता है और ऐसे व्यक्ति, ऐसे मर्द और औरत के बीच में संबंध की बात होती है जो एक दूसरे से शादीशुदा नहीं है। तो एक्स्ट्रा मैरिटल जो रिलेशन होता है उसके लिए भी लियाजन का प्रयोग किया जाता है। Such licentious relationships are still far from being acceptable. इस तरह के जो लाइसेंसियस होता है, लाइसेंसियस मतलब होता है लंपट, लंपट मीन्स होता है आ, खराब। इस तरह के खराब जो रिलेशनशिप है, संबंध है, आज भी स्वीकार किए जाने से बहुत दूर है। Licentious persons are very immoral. Licentious जो व्यक्ति होते हैं बहुत ज़्यादा अनैतिक होते हैं, specially in their sexual behaviour, खास करके अपने सेक्सुअल संबंध को लेकर। He could not pay interest to the money lender. वह मनी लेंडर को पैसे नहीं दे पाया, नहीं दे सका। So he gave his land in lieu, इसलिए मनी लेंडर को पैसे के बदले जमीन दे दिया। इन ल्यू मतलब होता है के बदले, ठीक है। तो कहता है कि so he gave his land in lieu, इसलिए उसके जगह पे क्या किया, अपना जमीन दे दिया। That is in lieu of interest, मतलब पैसे का जो इंटरेस्ट होता है उसके जगह पे क्या दे दिया उसने, जमीन दे दिया। If I do A in lieu of B, अगर मैं ए करता हूँ कोई काम जो बी के इन ल्यू ऑफ होता है, मतलब के जगह पे होता है, I do A instead of B, तो मैं ए करता हूँ बी के बजाय, because the two things are considered to be of the same value. ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि दोनों लगभग एक ही समान वैल्यू का माना जाता है, चाहे ये कर लो या वो कर लो, इसलिए हमने इसके बजाय वो करते हैं। It is likely that you already knew the phrase, हो सकता है कि आप इस फ्रेज को पहले से जानते हो। My point is, मेरे कहने का मतलब है, if you know a word know it thoroughly, अगर आप किसी शब्द को जानते हो तो इसे पूरी तरह से जानिए। A good word power will help you come in the limelight, अगर आपकी Word power शक्ति बहुत अधिक है, अगर आपके पास शब्द भंडार अच्छी है तो आपको यह मदद करेगा प्रसिद्ध होने में। लाइमलाइट मतलब होता है प्रसिद्ध होना। वैसे लाइम मतलब चूना होता है, लाइट मतलब प्रकाश, तो चूना को जब जलाया जाता है तो ये दूधिया रोशनी देता है पूरा दिखने लग जाता है। ठीक है, इसके पीछे भी कहानी है कि ये वर्ड कैसे बना हुआ है। Let's see. Limelight is a bright white light produced by heating lime in a strong flame. जब चूने को आ, बहुत गर्म करके गर्म किया जाता है तो इससे बहुत तेज प्रकाश उत्पन्न होता है। This light was formerly used in theatres to light the stage. पहले ज़माने में जो ड्रामा होता था, नाटक होता था, तो स्टेज पे प्रकाश, तेज प्रकाश लाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। If you are therefore in the limelight, तो इस प्रकार से जब कोई व्यक्ति चूने की रोशनी में दिखता था तो you are the centre of public attention, तो उस पर लोगों का ध्यान पूरी तरह से जाता था, वो, वो केंद्र बन जाता था लोगों के ध्यान केंद्र करने का। A lot of attention is being paid to you because you are famous. आप पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है क्योंकि आप प्रसिद्ध हैं, और because you have done something very unusual और एक्साइटिंग, या फिर आपने कुछ ऐसा किया है जो बहुत ज़्यादा असाधारण है या बहुत उत्तेजना पैदा करने वाली है। तो इस तरह से you have completed. Thank you very much.